परिचए हलो बच्चों, मेरा नाम है सैम मैं अपने सारे दोस्तों के साथ जू यानी चिडिया घर में रहता हूँ मेरे सभी दोस्तों के साइज और शेप यानी आकार अलग-अलग है आप हम में से दो या ज्यादा के बीच तुलना करके ये फर्क बता सकते हैं आज हम तुलना शब्द के बारे में जानेंगे तो आईए मेरे साथ आउ सीखें तुलना वाले अलग-अलग शब्दों की सूची बनाना तुलना वाले शब्दों को इस्तेमाल करके उदारण देना ज्यादा लंबा या छोटा जब दो चीजें एक ही आकार की नहीं होती तो हम उनकी तुलना करते हैं मैं उससे ज्यादा लंबा हूँ मैं उससे छोटा हूँ ज्यादा उँचा या छोटा कद मैं घोडे से ज्यादा उँचा हूँ मैं जिराफ से छोटे कद का हूँ बड़ा या छोटा मैं बड़ा हूँ मैं छोटा हूँ मोटा या पतला मेरा तना मोटा है मेरा तना पतला है चोटी पर या तलहटी में मैं पहाडी की चोटी पर खड़ा हूँ मैं पहाडी की तलहटी में खड़ा हूँ उपर या नीचे, पक्षी पेड़ पर बैठे हैं, गिलहरियां पेड़ के नीचे खेल रही हैं, अंदर या बाहर, शेर गुफा के अंदर सो रहा है, चूहा गुफा के बाहर इंतजार कर रहा है, उपर या नीचे, मैं पेड़ के उपर उड़ रहा हूँ, मैं पानी के नीचे तैर रही हूँ आगे या पीछे, मेरी मा हमसे आगे तैर रही है, मेरे बच्चे मेरे पीछे तैर रहे हैं, बीच में, मैं दो जिराफों के बीच में खड़ा हूँ, हमने क्या चर्चा की? ज्यादा लंबा या छोटा, ज्यादा उंचा या छोटा, बड़ा, छोटा, मोटा, पतला, भारी, हलका, चोटी पर, तलहटी में, उपर, नीचे, अंदर, बाहर, नस्दीक, दूर, आगे, पीछे, बीच में, क्या रॉएभा रोटा से वाल्नार पारी, होगे, नीचे में, हमाने क्या में, he, क्या बीचे में, ज्यादा है, बीचे, तलह बीचे, ज्यादा ह की बीचे या फिन से बीचे, झाल झाल